गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज हम पढ़ेंगे हिन्दी व्याकरण में पाठ दस, अविकारी शब्द। तो अविकारी शब्द को अव्यय भी कहते हैं। अविकारी शब्द किसे कहते हैं? अविकारी शब्द वे होते हैं जिनमें कोई विकार नहीं आता है। वाक्य में प्रयुक्त संज्ञा व सर्वनाम शब्दों के लिंग, वचन, कारक आदि का इन पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता। इसी कारण इन शब्दों को अव्यय कहा जाता है। अव्यय का शाब्दिक अर्थ है जिसका कुछ भी व्यय न हो, अर्थात ऐसे शब्द जिनका वाक्य में प्रयोग होने पर रूप न बदले। तो अव्यय वे शब्द हैं जिनका वाक्य में प्रयोग होने पर लिंग, वचन, पुरुष, काल के कारण कोई परिवर्तन नहीं होता, तो इन्हें हम अव्यय कहते हैं। अब अविकारी शब्द के भेद कितने हैं? अविकारी शब्द के चार भेद हैं। क्रिया विशेषण, संबंध बोधक, समुच्चय बोधक, विस्मयादि बोधक। तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे क्रिया विशेषण के बारे में। क्रिया की विशेषता बताने वाले शब्द को क्रिया विशेषण कहते हैं। जैसे खरगोश तेज दौड़ता है, रुद्र सत्य बोलता है, वह अपना कार्य जल्दी कर लेता है। तो इन वाक्यों में तेज, सत्य, जल्दी और दौड़ता है, बोलता है, कर लेता है, क्रिया की विशेषता बता रहे हैं। अतः ये क्या है? क्रिया विशेषण। क्रिया विशेषण के भेद क्या है? क्रिया विशेषण के भी चार भेद हैं। स्थानवाचक क्रिया विशेषण, कालवाचक क्रिया विशेषण, परिमाणवाचक क्रिया विशेषण, रीतिवाचक क्रिया विशेषण। अब हम पढ़ेंगे संबंध बोधक अव्यय। वे अविकारी शब्द जो वाक्य के पदों का संबंध वाक्य के किसी संज्ञा या सर्वनाम के साथ जोड़ते हैं, वे संबंध बोधक अव्यय कहलाते हैं। जैसे घर के आगे नीम का पेड़ है, राजा के पीछे चलना चाहिए, धन के बिना कोई नहीं पूछता, उसने शेर के बच्चे की ओर देखा। तो के आगे, के बिना, के पीछे, की ओर शब्दों का संबंध वाक्य के दूसरे शब्दों के साथ है, इसीलिए इन्हें संबंध बोधक अव्यय कहते हैं। अब समुच्चय बोधक क्या है? जो शब्द दो शब्दों, वाक्य के अंशों अथवा उपवांश उपवाक्यों को जोड़ते हैं, उन्हें समुच्चय बोधक कहते हैं। जैसे अमन और कमल मित्र हैं, खूब मेहनत करो ताकि परीक्षा में प्रथम आओ, प्रतिदिन व्यायाम करो अन्यथा बीमार पड़ जाओगे। तो और, ताकि, अन्यथा, ये शब्द क्या है? वाक्यों को जोड़ने का कार्य कर रहे हैं, इसीलिए इन्हें समुच्चय बोधक अव्यय या योजक शब्द भी कहते हैं। अब विस्मयादि बोधक, जिन शब्दों के द्वारा शोक, घृणा, हर्ष, आश्चर्य आदि भाव प्रकट होते हैं, उन्हें विस्मयादि बोधक कहते हैं। जैसे बाप रे बाप, इतना बड़ा नाग, अरे आप कौन हैं, वाह कितना सुंदर मंदिर है, शाबाश तुमने बहुत अच्छे अंक प्राप्त किए। तो बाप रे बाप, अरे वाह, शाबाश, आश्चर्य, आश्चर्य, हर्ष और प्रशंसा का भाव प्रकट कर रहे हैं, इसीलिए इन्हें विस्मयादि बोधक शब्द कहते हैं।
अब इस चार्ट में कुछ विस्मयादिबोधक शब्द दिए हैं, जैसे हे राम, ओह, हाय, उफ, हाय राम। तो ये क्या व्यक्त करते हैं? शोक व्यक्त करते हैं। सावधान, खबरदार, बचो, हटो, ये क्या है? चेतावनी देने वाले शब्द हैं। आहा, वाह, खूब, धन्य धन्य, हर्ष को व्यक्त कर रहे हैं। छीह, धिक, छी छी, धत, धिक्कार क्या व्यक्त करते हैं? घृणा को। क्या, अरे, बाप रे बाप रे बाप, क्या व्यक्त करते हैं? आश्चर्य को। अच्छा, ठीक, जी, बहुत अच्छा, जी हाँ, किसी चीज़ की स्वीकृति को व्यक्त करते हैं। अरे, हे, ओ, जी, ओह क्या है? संबोधन वाले शब्द। अच्छा, हाँ हाँ, ठीक, अवश्य, ये क्या है? अनुमोदन वाले शब्द। तो ये क्या है? विस्मयादिबोधक शब्द हैं। तो आज हमने क्या पढ़ा? अविकारी शब्द अर्थात अव्यय। तो आज मैं आपको इनके प्रश्नोत्तर भेजूँगी और कुछ अभ्यास प्रश्न भेजूँगी जिन्हें आपको अपने कॉपी में लिखना है और याद करना है।